पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12। और सर ये हमारे आईसीएआई का है क्या? यस, इंस्टीट्यूट का क्वेश्चन है। और ये है टी वाई के फाइव, टी वाई के फाइव। आ, क्योंकि, आ, कुछ क्वेश्चन पेपर की बात करूँ तो इंस्टीट्यूट ने कभी कैश कॉस्ट से कर रखा है और कभी टोटल अप्रोच से कर रखा है, लेकिन मॉड्यूल में अधिकतर क्वेश्चन उन्होंने कैश कॉस्ट अप्रोच से कर रखा है। तो कोशिश करना अगर पॉसिबिलिटी है तो कैश कॉस्ट से करने की, टोटल से भी कर सकते हो, जैसा कर रहे हो ठीक है, पर अगर कुछ नहीं बोला है तो हम कोशिश करेंगे कैश कॉस्ट से हो जाता तो ज़्यादा अच्छा। ठीक है, ओके पढ़े। M A limited is commencing का मतलब क्या होता है? मतलब पहले से कुछ रहा होगा क्या? ठीक, बड़ा काम का चीज। Plastic component, the following cost information has been ascertained for annual production 12,000 units, जो कि कौन से है? फुल कैपेसिटी है। इतना तो आपको समझता है कॉस्ट में पड़ रखा। बोले 12,000 यूनिट्स का है, उसके हिसाब से हमने कॉस्ट कैलकुलेट किया पर यूनिट बेसिस। मटेरियल कितना? 40, direct labour and variable expenses 20, fix manufacturing expenses 6। Fix का मतलब क्या समझते हैं? नंबर ऑफ यूनिट्स के चेंज होने से ये चेंज नहीं होता। डेप्रिसिएशन 10, फिक्स एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंसेस 4। टोटल मिलाकर कितना कॉस्ट पर यूनिट हो गया? 80। सेलिंग प्राइस पर यूनिट कितना है? 96। सेलिंग एक्सपेंसेस कितना है? 5। फिक्स की वेरिएबल 80% वेरिएबल, ऐसा लिखा है। ठीक, 80% वेरिएबल तो 20% क्या होगा? फिक्स। ऐसा लिखा है, लिखा है। सेलिंग एक्सपेंसेस फिक्स होते हैं कि वेरिएबल? जैसे सेल्समैन होता है तो उसको हम सैलरी देते हैं तो वो वेरिएबल,
एक रहते हैं ना,
वो डिपेंड करता है, फिक्स भी हो सकता है। सैलरी कुछ ना बोले तो वेरिएबल पर बोला 80% क्या होगा? वेरिएबल। 2 साल का उसने प्रोडक्शन और सेल्स दिया, पहले साल प्रोडक्शन कितना करोगे? 6000, बेचोगे कितना? 5। कितना स्टॉक बचा? फिर कितना? 9000, बेचोगे कितना? 8500। कितना स्टॉक बचा? 1500।
पंद्रह।
पंद्रह।
पाँच सौ सर। टोटल मिला के
देखेंगे बाद में, ठीक। अभी क्वेश्चन खत्म नहीं हुआ। अब वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट दे रखा है, स्टॉक कितने दिनों के लिए रखना है? 2.25 मंथ, W I P nil, thank God. Debtors 1 month average sales दे रखा, तो ऐसा लग रहा है कि यार टोटल से करना चाहिए, ठीक है। कैश 10,000, creditor for supply of, uh, material 1 month और क्रेडिटर फॉर एक्सपेंसेस 1 मंथ, ठीक है। 2 साल का एक तो projected statement of profit and loss बनाना है, इट मीन्स आपका कॉस्ट शीट क्या करते थे, मटेरियल कंज्यूम्ड, फिर लेबर, फिर कुछ ऐसा कुछ करते थे, प्राइम कॉस्ट आता था, तो फैक्ट्री कॉस्ट आता था, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, ऐसा कुछ होता था, मुझे एग्जैक्टली तो याद नहीं है अब वो। तो ये, ये बना लो, ये मैं बता दूँगा वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट, ठीक है। कॉस्ट शीट कहाँ पड़ा है, कॉस्ट में, ये आप बना रहे हो, ये मैं बता दूँगा। मुझको करना क्या, उठा के two by twenty, two by twelve ही तो करना है सर, बनाओ। <laughs> एक काम करते, चलो बनाते साथ। हाँ तो आप बता, एक काम, एक काम किया जाए, हाँ आप बताते जाओ मैं लिखते जाता हूँ, आपसे ही तो सीखना है मुझे। पर उसने नाम क्या बोला, statement of profit and loss, तो वो लिखते नाम अच्छे से, स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट। 2 साल का बनाना है ना, एक साथ बना रहे हैं, ठीक। सर आपके साथ बनाए तो कैसा है? हाँ मैं पहले पहले बताते जाता हूँ, आप बनाते जाइए। ये हमारा फर्स्ट ईयर हो गया और ये हमारा हो गया फर्स्ट ईयर। सबसे पहले लिख लेते हैं मटेरियल कंज्यूम्ड, एक यूनिट्स भी लिख लेते हैं कि यार यहाँ है ना, कितना प्रोडक्शन कर रहा है। आपके पास इधर कहीं जगह है क्या? हाँ, कहीं भी एडजस्ट, एडजस्ट करो। कितना यूनिट्स है बना रहे हो और कितना बेच रहे हो? पाँच। इधर कितना बना रहे हो और कितना बेच रहे हो? हमारे काम आ जाए। नहीं भी लिखेंगे सर तो कोई गुनाह है क्या? कोई गुनाह नहीं है, तो क्वेश्चन बनाने में तकलीफ है। ठीक है, बताओ मटेरियल कंज्यूम्ड कितना, एक यूनिट पे कितना मटेरियल लगता है?
चालीस।
चालीस, यहाँ ब्रैकेट में चालीस लिख, किससे मल्टीप्लाई करूँ तो सिक्स थाउजेंड इंटू फोर्टी कितना? चालीस। और यहाँ किससे मल्टीप्लाई होगा? कितना? तीन लाख। गलत हो गया है क्या? अब आ जाएगा डायरेक्ट लेबर। बताओ एक यूनिट पर कितना है? ट्वेंटी, मतलब बीस रुपए। मल्टीप्लाई किससे करूँ? छः हज़ार, छः हज़ार इंटू बीस, एक लाख बीस हज़ार, एक लाख अस्सी हज़ार। बताओगे कैसे आया? गुड, <laughs> नौ हज़ार इंटू, ठीक है सर। तो हमारा क्या क्या हो गया भाई? मटेरियल हो गया, लेबर भी हो गया, फिक्स मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस आएगा है ना? आएगा कि नहीं आएगा? ऐड तो होगा ना यार, कॉस्ट ही तो।
मतलब कॉस्ट शीट।
हाँ आता है ना वह, इसमें क्यों नहीं आएगा? इतना डर डर के क्यों?
नहीं, प्राइम कॉस्ट।
अच्छा प्राइम कॉस्ट लिखना जरूरी नहीं है, मतलब पूरी तरह से ऐसे कॉस्ट शीट नहीं बना रहा है, बस हल्का हल्का छूकर निकलेंगे। फिक्स मैन्युफैक्चरिंग छः रुपये, तो कितना? अच्छा छः रुपये है क्या? तो अब फिक्स में तो चेंज नहीं होता, ये तो आप अच्छे से जानते हो। अब ये मत बोलना कि ये नहीं जानते।
सर आपको कटवाने में मजा आता ना, बहुत मजा आता, क्या बताऊं। <laughs> सर ये जो निकाला गया है ना तो वो बारह हजार के हिसाब से निकाला गया। It means यार बारह हजार इंटू छः तो बहत्तर हजार रहा होगा फिक्स, उसी के हिसाब से ये कॉस्ट कैलकुलेट, तो बहत्तर हजार में कोई चेंज नहीं। डेप्रिसिएशन क्या कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन का हिस्सा होता है? मुझे कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन तक पहुंचना है, ठीक है ना यार?
हाँ।
आप ऐसे मुस्कुराते हो ना, मुझे शक होता कहीं गलत तो नहीं है। डेप्रिसिएशन दस, अच्छा डेप्रिसिएशन फिक्स होता है कि वेरिएबल? डिपेंड करता है डब्ल्यू डी वी की एस एल एम। अगर डब्ल्यू डी वी हुआ तो हर साल, तो एक सेकंड, एक सेकंड, हम्म, बोलो दस के हिसाब से कितना आएगा? एक लाख बीस, एक लाख बीस हजार। और क्या है?
Administration.
Administrative expenses cost of production का हिस्सा होता है कि नहीं?
नहीं। सीओपी के बाद आता है।
सीओपी से पहले आता है कि सीओपी के बाद? तो पिछली बैच के बच्चे बोलते सर डिपेंड्स, ये डिपेंड आज तक मेरी समझ में नहीं आया, आगे भी बोला करो।
अगर प्रोडक्शन से रिलेटेड प्रोडक्शन
प्रोडक्शन से रिलेटेड है, हम हमेशा प्रोडक्शन से रिलेटेड मानते हैं। पिछली बैच के बच्चे बोलता हूँ, क्या पिछली बैच के बच्चे सुनते तो नहीं कहेंगे वाह पागल है सर हम इतना अच्छा बताते थे। <laughs> यहाँ कितना आएगा पर यूनिट? चार, फोर्टी एट थाउजेंड। ठीक है, टोटल मार लेते तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आ जाएगा छः लाख, सात लाख अस्सी हजार।
अब ये जो जितना बचा इसके सबकी सब बेच देते हैं? नहीं, ये कितने यूनिट्स का बना है, कॉस्ट है?
छः हजार।
छः हजार। तो इसमें से हटाते हैं कौन सा और ऐड करते हैं कौन सा?
ओपनिंग को ऐड करते हैं।
ओपनिंग ऐड करते हैं, क्लोजिंग माइनस करते हैं। पता है ना आप लोगों को, ऐसा कुछ निकालते थे। Plus opening stock of finish goods, बोलो कितना? जीरो। माइनस क्या करोगे? क्लोजिंग स्टॉक कितना? तो यहाँ एक हज़ार लिख दूँ? रुका, रुक गया, मैं एक हज़ार वैसे भी नहीं लिखता।
वो यूनिट
हाँ जी, मुझे अमाउंट चाहिए, अमाउंट। एक लाख, छः लाख डिवाइडेड बाय, है ना, एक लाख। एक लाख ऐसे आया, छः लाख रुपए कॉस्ट है कितना यूनिट की? छः हजार की, तो एक हजार की कितनी? और आश्चर्य की बात है, ये एक लाख इधर लिख दूंगा, इसका बता दो। Forty three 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 three, गलत निकाला, पाँच सौ यूनिट्स का निकाल रहा हूँ मैं, पंद्रह सौ की बात कर।
तो एटी सिक्स
एक लाख फीफो लगाएगी वेटेड एवरेज, तो जो भी है लगा दिया उसे, हमको नहीं मतलब।
वेटेड फीफो लगाते हैं।
फीफो आपने लगाया होगा फीफो, मतलब किया किया जरा बताओ।
अगर क्वेश्चन
<laughs> एक चीज निकाला, किया क्या,
कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को नंबर
मतलब सात लाख अस्सी हजार। मतलब आपका कहना है कि वो जो एक हजार बचा था वो निकल गया होगा, ये जो है ये निकल गया, इसी में से बचा है जो भी बचा है ना, है ना, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट। तो आपने लिखा सात लाख अस्सी हजार डिवाइडेड बाय नौ हजार इंटू पंद्रह सौ, वेटेड एवरेज होता तो
ओपनिंग का भी लेते हैं।
मतलब उसका बताओ ना कैलकुलेशन करके आंसर क्या आएगा। <laughs> हम्म। इन दोनों को जोड़ दो ना यार, आठ लाख अस्सी हजार कितने यूनिट्स का?
वन सिक्स
आठ लाख अस्सी अस्सी हजार
डिवाइडेड बाय तो दस हजार होगा। ओपनिंग का भी लेंगे।
दस हजार इंटू पंद्रह सौ, सही तो चला एक लाख बत्तीस हजार ना है।
Sixty five.
एट लाख ली।
ये हो गया वेटेड एवरेज, और सिर्फ इसी का ले रहा है वो हो गया फीफो, क्योंकि जो बचा होगा वो इसी में से बचा होगा, जो ओपनिंग है वो चला गया होगा।
एट लाख
क्या लिखना पसंद करो? आईसीएआई ने वेटेड एवरेज दी। नहीं, फीफो भी ले सकते हो, मैं मना नहीं कर रहा हूँ। इंस्टीट्यूट ने वेटेड एवरेज लिया तो हम भी क्यों छेड़खानी करें। एक बत्तीस काटा गया नहीं, चलो आगे कटवाता। <laughs> सर अगर हमारा फीफो से करना है तो कर सकते हो। हाँ, आईसीआई में नोट कहाँ चलो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन हो गया आगे। इसके नाम क्या लिखो इसको?
सीओजी
जैसा आप बोलो, सी ओ जी एस। कितना लिखूं बेटे पहले से? पाँच लाख, सात लाख अड़तालीस हजार। फिर क्या आएगा? कुछ और खर्चे है क्या? सेलिंग एक्सपेंसेस फिक्स है कि वेरिएबल?
रुपए।
फिक्स है एक रुपये, और वेरिएबल कितना? चार। एक रुपये के हिसाब से बोलो बारह हजार है ना? हाँ, जितना बेच रहे हो चार इंटू बीस हजार। अभी आ गया आपका टोटल कॉस्ट या कॉस्ट ऑफ सेल्स जो भी बोलते हो, टोटल कॉस्ट बोलो तो भी कोई दिक्कत नहीं। पाँच लाख प्लस थर्टी टू और ये सेवन नाइन्टी फोर, ये टोटल कॉस्ट बोलते हैं, तो आप कॉस्ट ऑफ सेल्स बोलते हो। प्लस क्या करोगे? प्रॉफिट जो आएगा उसका नाम क्या रहेगा? सेल्स।
मैं
चलो सेल्स बोलो ना यार कितना, पाँच हजार इंटू चार अस्सी, लॉस आ गया फिफ्टी टू थाउजेंड, ठीक है। ट्वेंटी टू थाउजेंड का प्रॉफिट, आठ लाख सोलह हजार। सिंपल था वैसे। हम्म। दिक्कत क्या होती है कि एक्स्ट्रा सोचते यार लॉस कैसे आ सकता है, ऐसे भी सोच लेते बच्चे लॉस कैसे आ सकता है यार, सोचने को कुछ भी सोच सकते हैं।
नहीं सर ओवर थिंकिंग करते हैं।
<laughs> चलो अब क्या करें, वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट दो साल का बनाना है तो उसको भी ऐसे कॉलम में कर लेते हैं। ये हो गया हमारा फर्स्ट ईयर, ये हो गया second year. Current assets, पहले क्या लिखने का दिल है, स्टॉक, रॉ मटेरियल।
चेक करो रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड दिया हुआ है क्या? गुड, कॉस्ट शीट क्यों बनाया तो उसमें तो लिखा है रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड, यार क्या बात कर, दो लाख चालीस, दो लाख चालीस हजार, और पीरियड तो दिया हुआ है two point two five divided by twelve, तो यहाँ के फोर्टी फाइव थाउजेंड। सेकेंड ईयर में रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड कितना है? बस वो बना लिया, अब आपको टेंशन नहीं है। तीन लाख साठ हजार इंटू टू पॉइंट टू फाइव, यही तो सबसे अच्छी बात है इस क्वेश्चन। डब्ल्यू आई पी है ही नहीं, जीरो। फिनिश गुड्स एक lakh one lakh thirty two thousand. एक सेकंड, हम लोगों को क्वेश्चन टोटल से बनाना है कैश, अगर कैश कॉस्ट से बना रहे हो, दे-, ध्यान से देखो आपका कॉस्ट शीट जो है वो जो एक लाख रुपए लिख रहे हो, क्या इसमें डेप्रिसिएशन जुड़ा हुआ है? तो खेल खत्म है। नहीं, हाँ वो फिर आपको करना पड़ेगा ना। सर इंस्टीट्यूट क्या किया है ये बताओ, देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव वन, वाओ इंस्टीट्यूट कितना अच्छा है, उसने दोनों से बनाया, तो उसने टोटल से भी बनाया है और कैश कॉस्ट से भी बनाया है।
एटी थाउजेंड।
लेकिन ना यार ये सीखने वाली चीज़ है, इंस्टीट्यूट साफ-साफ बता देगा कि यार किससे बनाना है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो मेरे ख्याल से टोटल बड़ा इजी लग रहा है हमको, और कैश कॉस्ट से बनाओगे तो हालत ख़राब है। बट मैं जानता हूँ टाइम लगेगा तो लग जाने दो यार, सीखने वाली बात दोनों से बनाते ना हम भी, टोटल से तो कर ही रहे हैं, पहले टोटल से निपटाते और कैश कॉस्ट से भी, तो अंतर तो समझ में आएगा। इंस्टीट्यूट ने दोनों से बनाया, किसी से भी दे सकता है, दोनों पे प्रैक्टिस कर लेते एक बार, ठीक है। तो ये लिख ले, यस सर, एक लाख और एक लाख बत्तीस हज़ार किससे कर रहे हो आप? टोटल। और भाई, भाई बस मेरा ये रिक्वेस्ट है आपसे बार बार कि ऐसे साफ साफ शब्दों में ना लिख लिया करो, जब शुरू में लिख देना, ठीक है, आप किससे कर रहे हो।
और यहाँ कैसे कर रहे हैं हम लोग? टोटल, टोटल। चलो अब मजे तो तब आएगा, आप किससे बना सकते थे इस क्वेश्चन को? टोटल से बना सकते थे बिना मेरी मदद के कि कैश कॉस्ट से? टोटल से, टोटल से। तो सुनो ना, मजा तो तब है जब कैश कॉस्ट से खुद से बनाओ। मैं इंतजार करूंगा, पहले इससे, इससे मैं खत्म करता हूँ। हाँ यार, हाँ तो वही तो चैलेंज है, अभी तो इसको खत्म करें पहले, यही तो देखूं कितना करते हो, अभी आगे बताते जाना है, ठीक है। यहाँ तक हो गया। दूसरा क्या है, डेटर्स सेल्स पे लेना है। हम्म, तो डेटर्स बोलो सेल्स कितना है पहले साल का? पाँच हजार यूनिट्स। तो कॉस्ट शीट में तो सेल्स लिखा है, तो भाई कॉस्ट शीट से देख, अच्छा वहीं का देख कर बता रहे हो कि चार लाख अस्सी हजार, और उसमें साफ लिखा इतना क्रेडिट है करके वन मंथ का, वन डिवाइडेड बाय ट्वेल्व, चालीस हजार, ठीक है। दूसरे साल का सेल्स आठ लाख सोलह हजार into one by twelve, sixty eight thousand. Cash है क्या? नहीं है तो नहीं, मैं एक्चुअल नहीं पूछ रहा, दस हजार सीधा मना कर दिया जाता है। तो यहाँ क्या जाता है, कोई प्रीपेड एक्सपेंसेस तो नहीं है भाई, क्योंकि मेरे पास क्वेश्चन नहीं, मैं आपके विश्वास पर लिख रहा हूँ, नहीं होगा। One lakh one forty six fifty five double zero, मतलब पहले मैं लिख कर यहाँ से यहाँ आऊंगा, फिर बोलेंगे डबल जीरो, फिर वापस जाओ सर। हे भगवान,
हाँ two seven seven five hundred.
Seventy seven five two आठ लाख।
मैंने एक्स्ट्रा।
कितना आ रहा है? फाइव हंड्रेड। चलो ये तो काम हो गया हमारा।
बी करंट लायबिलिटीज सबसे पहले, और उसमें क्या जाएगा? क्रेडिट। क्रेडिटर्स का पीरियड दिया है क्या? अच्छा, two lakh forty thousand plus forty five thousand है ना। ये तो ये क्या है, फोर्टी फाइव है क्या ये? नहीं एक बार बता तो दो कि ये है क्या चीज़ फोर्टी फाइव स्टॉक। तो भाई रॉ मटेरियल इतना कंज्यूम हुआ और फोर्टी फाइव थाउजेंड का स्टॉक भी है, तो मतलब परचेस कितने का किया हो? ओपनिंग तो था ही नहीं। Two eighty five, two eighty five का लेना पड़ेगा। सर इससे पहले क्यों नहीं किया था ऐसा, छुट्टियों से पहले?
उस टाइम ऐसे कंज्यूम
उस समय ओपनिंग और क्लोजिंग हम बराबर मानते थे, इसलिए बात बन जाती थी। <laughs> फिर
ट्वेंटी थ्री सेवन
पीरियड्स तो बताओगे? वन डिवाइडेड बाय ट्वेल्व कितना आ गया? और यहाँ कंज्यूम कितने का हुआ? Plus sixty seven five one, one by twelve, क्योंकि ओपनिंग माइनस करते हैं और दूसरे साल तो ओपनिंग होगा। थ्री वन एट। सर हमको तो लग रहा था हम कैश कॉस्ट से कर लेंगे। <laughs> चलो आगे चले, और कुछ है क्या?
क्रेडिटर्स
मतलब आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस कितना पीरियड है? सारे एक्सपेंसेस ऐड करके बता दूं, कोशिश से देखकर बता सकते।
भी तो है ना।
सब ऑल एक्सपेंसेस मतलब ऑल एक्सपेंसेस तो भाई सबको जोड़ दो ना यार कैलकुलेटर में, इतना क्यों शॉर्टकट मार रहे हो? सबको कैलकुलेटर से ऐड करते जाइए। नहीं मैं क्यों बोलूँगा, देखो कहाँ से स्टार्ट करें, यहाँ से एक लाख बीस हजार। अच्छा लेबर नहीं आएगा क्या? लेबर एक्सपेंसेस नहीं होता है ना? हाँ मैं वही कर रहा हूँ, एक लाख बीस हजार एग्री, <laughs> यहाँ से स्टार्ट कर, एक बीस और कितना है? सेवेंटी टू थाउजेंड, एक बीस नहीं आएगा, काटो उसको, फोर्टी एट, फोर्टी,
सर ये तो अपन टोटल बता रहे हैं ना तो नहीं आता है।
हे भगवान मुझे कंफ्यूजन, <laughs> मैं फिर से जोड़ रहा हूँ है ना, अब, अब मत बोलना कुछ। एक लाख बीस हजार plus seventy two thousand plus forty eight thousand plus बारह हजार प्लस बीस हजार, two seventy two, two lakh seventy two thousand into one by twelve, two. अ, ये आया कहाँ से कहीं लिख लेना, पता लगा फोन लगा के पूछ रहा। टू टू सिक्स सिक्स सेवन। तो सबसे ज्यादा प्रॉब्लम क्या है और आप लोगों की फ्रैक्शन फिर गलत लगने लगता है, पर आपके सामने बुक है तो बस कॉन्फिडेंस रहता है दूसरे का। कितना? Three lakh
Four forty
into one by twelve करो कितना?
थ्री फोर्टी सिक्स।
टू एट एट, हाँ ठीक है, तो three lakh forty six thousand into one by twelve.
ये ओ
मैं भी लेने वाला था जब ही। क्या चीज? ठीक, करंट लायबिलिटी अभी क्या जाएगा? Net working capital A minus B, ये होती है स्पीड। <laughs> मैं तो बुक से देख कर लिखा हूँ आपके आई सी ए आई का आंसर। One four eight five eight three. चलो ठीक। अच्छा एक बात बताऊँ, अगर हम कैश कॉस्ट से करते हैं तो कहाँ कहाँ चेंज? इधर तो कोई चेंज नहीं होगा, ये तो बात पक्की है। अब ऊपर भी इसमें कोई चेंज आएगा क्या? इसमें एफ जी में आएगा, डेटर्स में आएगा, एफ जी और डेटर्स में आएगा, कैश में तो कुछ नहीं होगा। हाँ वो वो ज़्यादा अच्छा है, क्यों हम मेहनत करें।
एफ जी एटी थाउजेंड आएगा क्या?
एक आध क्वेश्चन हम कैश कॉस्ट से कर लेंगे, ठीक है। अ, नहीं सारे क्वेश्चन इसको नहीं करते, इसमें तो बहुत लंबा प्रोसेस। सिर्फ मुझे फिनिश गुड्स का वैल्यू चाहिए।
Eighty thousand
eighty thousand finish goods का वैल्यू फर्स्ट ईयर का, मतलब छः लाख में से क्या माइनस कर दोगे? एक बीस, चार अस्सी कितने पे? पाँच हज़ार पे, छः हज़ार पे, तो इंटू हज़ार पे कितना? अस्सी हज़ार पहले साल का सही है, तो ये कितना आ जाएगा? अस्सी उधर का, तो कितना आएगा? सात अस्सी माइनस फोर्टी एट थाउजेंड। अच्छा सात अस्सी माइनस एक बीस प्लस अस्सी, नहीं,
nine ten thousand
और ये माइनस नहीं करोगे? किससे कर रहे हैं हम लोग?
seven lakh eighty thousand minus one plus eighty divided by
वेटेड एवरेज से कर रहे हैं ना। एक लाख ग्यारह हजार, सिंपल सा कैलकुलेशन है ना यार।
हाँ वही तो।
एक ग्यारह करेक्ट है, ठीक है। डेटर्स बता दो जल्दी से। हाँ और मेरे पास तो बुक है। डेटर्स का आंसर कोई है तो बता दो पक्का। डेटर्स से मेरे देखो डेटर्स किससे कौन सी अप्रोच से कर कैश कॉस्ट सेल्स पे लिया आपने, उसमें से प्रॉफिट हटाना होता है, भूल गए, ब्रेक था ना बीच में। मेरे हिसाब से बुक के हिसाब से डेटर्स आ रहा भाई पहले साल का थर्टी सिक्स थाउजेंड और दूसरे साल का फाइव सिक्स टू फाइव जीरो। कुछ भी करो ये आंसर निकाल कर बता दो बस। ये ले लो ना यार पाँच बत्तीस, और इसमें डेप्रिसिएशन भी हटा दो नहीं पर पाँच बत्तीस
अच्छा हाँ मैं डेप्रिसिएशन
माइनस, अच्छा कैश कॉस्ट अप्रोच से बोल रहे, तो फिर ऐसे ले लो। छः लाख यहाँ तक हुआ था, आ गया फोर लाख थर्टी टू थाउजेंड पे वैल्यूएशन हुआ है। देखो यार छः लाख तो पूरा नहीं लेना, छः महीने से हमने एक बीस माइनस कर दिया और एक लाख किए, एक लाख नहीं ये अस्सी प्लस थर्टी टू थाउजेंड ये चार अस्सी है, चार अस्सी पे वैल्यूएशन हो जाएगा। चार लाख अस्सी हज़ार कैसे आए समझ में है? इन टू कितना पीरियड है, वन बाई ट्वेल्व, हाँ चार लाख बत्तीस हज़ार, और ये आ गया फाइव सिक्स टू फाइव जीरो। मजा तो कैश कॉस्ट में है, टोटल से तो फटाफट से हो जाएगा। पूरा एक घंटा हमारा हो चुका है, एक क्वेश्चन बनाया अभी तक हमने। ऐसे क्वेश्चन आने चाहिए, नहीं तो टू बाई ट्वेल्व और वन बाई ट्वेल्व में क्या मजा। होमवर्क है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, मत करना, काट दो, सेम है।
सेम है।
हाँ चाहो तो कैश कॉस्ट से बना लेना अगर दिल करेगा तो। <laughs> चलो क्वेश्चन नंबर थर्टीन, बेहतरीन क्वेश्चन। इसमें कॉस्ट शीट नहीं बनाना, सीधा सीधा क्वेश्चन करना है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन कैश कॉस्ट से ही बनाएँगे इसको तो पक्का। देखा Aneja limited newly form company has apply to a common. Newly का मतलब नो ओपनिंग, बस इतना याद रखना। वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट चाहिए, following information is available about the projection for the current year. कितना यूनिट्स बना रहे हो भाई? एक लाख चार हजार कंप्लीटेड यूनिट्स प्लस चार हजार डब्ल्यू आई पी, है ना। एक लाख चार हजार ऐसी यूनिट्स जो बनाकर तैयार हो चुकी है और चार हजार डब्ल्यू आई पी। ठीक है, सावधानी से काम करना। और बता दिया रॉ मटेरियल कितना लग रहा है, अस्सी, वेजेस तीस, ओवरहेड साठ, डेप्रिसिएशन का कोई चक्कर नहीं, टोटल कॉस्ट है एक सौ सत्तर, सेलिंग प्राइस है दो सौ। रॉ मटेरियल को कितने वीक्स के लिए रखना है? Four weeks. W I P completion stage in respect of conversion cost, मतलब मटेरियल हंड्रेड परसेंट और conversion cost fifty percent. Finish goods कितना यूनिट्स बनाना है आपको? आठ हज़ार यूनिट्स रहेगा। और credit allowed by supplier four weeks है, डेटर्स है आठ वीक्स और lag in payment of wages है वन पॉइंट फाइव वीक्स। कैश सबसे अच्छा लगता है मुझको, पच्चीस हज़ार दिया हुआ है। एक साल में कितना वीक्स लेना है? फिफ्टी टू। और सारा की सारा सेल्स किस बेसिस पर है? क्रेडिट बेसिस पे। You are calculate the net working capital requirement on the basis of cash cost, ऐसा मैंने लगा दिया आगे। ठीक, तो अब हम लोग काम करना स्टार्ट करें। तो डेप्रिसिएशन का तो वैसे भी चक्कर नहीं है, तो कैश कॉस्ट तो बड़ा आसान हो गया इसमें। करें यस, वर्किंग कैपिटल कैश, कोई है जो मुझसे आगे जा रहा है? बनाओ ना यार, तभी तो मजा, काटना ही तो पड़ेगा।
करंट एसेट्स से पहले जाएगा स्टॉक, तो स्टॉक किसका? कितना यूनिट्स, कितना पीरियड बोला? चार हफ्ते, जितना भी कंज्यूम्ड हो रहा है साल भर का, तो एक लाख
आठ
प्लस चार हजार, एक लाख चार हजार इंटू मटेरियल कितना है? जीरो। कितना पीरियड? प्लस चार हजार। खेल है ना बेटे आगे, मैं जानता हूँ डब्ल्यू आई पी में जरूरत पड़ेगी। आप, आप जोड़ के करो, एक लाख आठ हजार into four divided by fifty two चल जाएगा। बहुत चीजें होती है, दिल बिल्कुल पढ़ने का नहीं भी नहीं करता, पढ़ना क्या पता नहीं मुझे आप पर क्यों नहीं है।
अरे सर यही आ रहा है सर।
इंस्टीट्यूट का देख
फोर सिक्स वन
एक बार वेरीफाई कर ले में क्या दिक्कत है। हाँ आज के क्वेश्चन सब इम्पोर्टेंट, सब मैं बुक से ही करवा रहा हूँ।
सिक्स सिक्स, तो ये question number six, T Y K six, six six four six one five, sorry six six four six, ठीक है। दूसरा W I P, W I P तो नील बोला था, वो पिछला क्वेश्चन था। डब्ल्यू चार हजार इंटू अस्सी into four by fifty two, ऐसा नहीं, चार हजार यूनिट्स आपका डब्ल्यू आई पी बचा है। और सीधा तो कैलकुलेशन कर लेना था ना यार, क्यों ज़्यादा टाइम पास करें। इंटू एक तो अस्सी रुपया ये लग रहा है, मटेरियल का पूरा लगेगा, और ये और ये दोनों मिलाकर पैंतालीस रुपये, ठीक है, प्लस फोर्टी फाइव, सीधा। इसमें पीरियड्स की जरूरत ही नहीं है, यूनिट्स निकाल कर दे दिए। अस्सी रुपये ये, पैंतालीस रुपये ये, और कितना यूनिट डब्ल्यू आई पी? चार हजार, पाँच लाख। तीसरा कितना? फिनिश गुड्स आठ हजार इंटू वन सेवेंटी, इसमें भी सोचने वाली कोई बात ही नहीं, एक सौ सत्तर के हिसाब से वैल्यूएशन हो जाएगा, तेरह लाख साठ हजार। अभी क्या बचा? डेटर्स, डेटर्स का वैल्यूएशन पीरियड दिया है डेटर्स के लिए साफ साफ, और हमको किस कौन सी अप्रोच से कर रहे हैं? कैश कॉस्ट तो एक सौ सत्तर के हिसाब से काम होगा, दो सौ की अपेक्षा। Two eight one two five five three eight four. नहीं मैं नहीं जाना, मैं तो सुन रहा हूँ सब। One two five five three eight. मैं कर लूँ अपने हिसाब से। हाँ सर आप तो देख रहे हो, ठीक है। कितने का बेच रहे हो? एक सौ सत्तर मान के चले। कितना यूनिट्स? नाइन्टी सिक्स थाउजेंड।
एक लाख एक लाख चार हजार बनाया, उसमें से आठ हजार तो ये बचा, तो नाइन्टी सिक्स ही तो बचा होगा। इंटू पीरियड कितना है?
फोर वीक फिर गलत है इसलिए आया है।
बेटर है ना एट वीक
मैं तो पढ़ा ही नहीं है। एट है क्या? ये फोर कहाँ से ले रहा जा रहा है ये बता। टू, हाँ अभी मैच हो गया यार। टू फाइव टू एट आ रहा था मैम, सेवन सिक्स नाइन ऐसा लिखा है उसमें।
तो क्या
वाह, इस, इस पॉइंट में क्या क्या सीखने क्या था? या तो आप एक चार से कर रहे हो, वैसे ऐसा कोई नहीं किया है,
एक आठ।
पर समस्या ये फोर कैसे ले लिया? ठीक है।
अरे हम लोग नहीं देखे सर जल्दी जल्दी में हम लोग ऐसे कर
अभी ये बताओ कोई प्रीपेड तो नहीं है ना? अच्छा पहले कैश लिखना जरा। ट्वेंटी फाइव हो गया, जोड़ने पे आ रहा five zero six zero three eight four. मुझे नहीं मालूम है तो
फाइव
थ्री एट फोर बिल्कुल सही। आ जाते हैं करंट लायबिलिटीज। क्रेडिटर्स का ही एट वीक्स था और आपने इस फोर वीक्स था शायद।
ये तो एक आठ वीक
नहीं, क्रेडिटर परचेस पे निकलता।
वही तो कर रहे हैं।
एक लाख आठ हजार, एक सेकंड, एक लाख आठ हजार इंटू एटी, एक सेकंड, इंटू एटी, ये एक लाख आठ हजार क्या है जरा बताना।
टोटल
ये एक लाख आठ हजार परचेस है कि कंज्यूम है? देखो ये एक लाख चार हजार, इसमें मटेरियल लगा, ये तो बन के तैयार हुई, ये कहाँ गया? ये डब्ल्यू आई पी, इसमें भी मटेरियल लगा, पर मटेरियल का स्टॉक भी तो रखा है, कितना रखा है देखो, ये रखा है six six four six one five.
हाँ तो मैं
अच्छा लेने वाले थे कि सॉरी सिक्स, अगले क्वेश्चन में मिलते हैं ना यार, six six four six one five.
मटेरियल कितने का परचेस किया? एक वो मटेरियल इस साल खरीदा होगा जो एक लाख चार हजार यूनिट्स बनाकर तैयार किया। एक डब्ल्यू आई पी का भी जो में जो मटेरियल लगा है वो भी खरीदा होगा, पर मटेरियल का स्टॉक रखा है वो भी तो खरीदा होगा आपने। न्यूली कमेंस, इसी वजह से इसको भी ऐड करना पड़ेगा, नहीं तो ओपनिंग क्लोजिंग बराबर हो जाता। तो सर ऐसा याद कर सकते हैं कि अगर न्यूली है तो ये वाला मटेरियल भी ऐड होगा, बिल्कुल परचेस में तो ऐड होगा ही।
सेवन।
पीरियड बोलो, period four by fifty two
Seven one
seven one five seven four zero, seven one five seven four zero, correct. आपको जो प्रॉब्लम जाने वाली है वो प्रॉब्लम ये ऐड करना भूल जाओगे, जैसे तैसे एक लाख आठ हजार पे पहुंच भी जाइए ये भूल जाओगे। और कुछ वेजेस का ऐसा है, वेजेस देख लेते हैं। हाँ बस इसलिए वाला ये स्टॉक भी परचेस किया होगा। लेकिन अगर न्यूली नहीं होता, जैसे पिछले क्वेश्चन कर रहे थे उसमें हम ये मानते थे कि यार इतना ही ओपनिंग होगा, तो फिर ओपनिंग प्लस क्लोजिंग वो कट जाता था, तो यही वाला उठाकर जो मटेरियल यहाँ कंज्यूम हुआ वही कंज्यूम यहाँ ले लेते थे। आउटस्टैंडिंग वेजेस, अब ये मत बोलना कि यहाँ भी गलती हो गई हमसे। आउटस्टैंडिंग वेजेस में किससे गलती हो सकती है? हम कुछ भी कर सकते हैं सर, आप पता लगा सीरियसली गलती हो गई। <laughs> चलो बोलो, एक लाख चार हजार, एक लाख चार हजार into thirty, four thousand into fifteen, और इन सब का कितना पीरियड? Divided nine one seven three one सही है, <laughs> nine one seven three one. हाँ अब सर जवाब दो पहले, सबसे पहले। हाँ जवाब देने को मैं तैयार हूँ। एक लाख चार हजार वेजेस लगा होगा जो बन के तैयार हो चुकी, और जो डब्ल्यू आई पी उसमें भी तो वेजेस लगा, पर आधा ही तो लगा।
sir fifty percent depreciation.
सर ये याद कैसे रहे? आपके पेपर तो एक महीने बाद ही तो है, इतना तो याद रहता है।
फिफ्टी टू है कि पर आंसर सही होगा। Eight four two five two two nine one three working capital. तो ब्रेक ले लेते हैं थोड़ा सा, क्योंकि दो बेहतरीन क्वेश्चन किया हम लोगों ने। तो ऐसा वाला कोई क्वेश्चन होमवर्क है क्या? हाँ होमवर्क दे देता हूँ इस टाइप, ब्रेक में बोर हो जाओगे। ये तो वही वाला है, कट कर दो इसको। ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री कट। ये वाला क्वेश्चन अच्छा, ये वाला होमवर्क है, होमवर्क एक बार देख लो, देख लो, देख लो। क्वेश्चन नंबर टू, प्रोडक्शन है thirty one two hundred plus है, प्लस डब्ल्यू आई पी कितना है बारह हजार, तो ज़्यादा नहीं हो गए, चलो हो जाने दो। मटेरियल कॉस्ट है चालीस, वेजेस है पंद्रह, ओवरहेड दिया है दस रुपये, डेप्रिसिएशन है, सेलिंग प्राइस एक सौ तीस, ये तीस दिन के लिए और साठ पर हंड्रेड परसेंट और फिफ्टी परसेंट लेना, फिनिश गुड्स चौबीस हज़ार यूनिट्स दे दिया है। थ्री डेज दे रहा है सप्लायर के लिए पर अच्छा क्वेश्चन है लेकिन हाँ कैश दिया हुआ तीन सौ साठ दिन ले लेना, लेकिन बस होमवर्क है, एग्जाम में आया हुआ है मई दो हज़ार अठारह में। इसका आंसर भी मैं आपको बता दूंगा ब्रेक में, बस ब्रेक का लिख लीजिए। क्वेश्चन नंबर टू का आंसर है, हाँ आंसर है तीस छप्पन सात सौ पचास वर्किंग कैपिटल का होमवर्क है ये क्वेश्चन आपका। अब आज का टारगेट ये है कि टोटल मिलाकर दो क्वेश्चन बनाएंगे, हाँ दो ही क्वेश्चन।
क्वेश्चन नंबर 11, ये भी हमारे मॉड्यूल का ही क्वेश्चन है, मतलब सर आपके पास आंसर होगा 100%। और ये 4, टी वाई के 4, टी वाई के 4। बड़े ये तो मेरा फेवरेट क्वेश्चन है, वर्किंग कैपिटल का सबसे अच्छा क्वेश्चन मुझको ये लगता है, क्योंकि क्या शब्द लिखा है <laughs> मतलब आप समझ गए है ना। सेल्स कितना दिया, 2,10,000। सीओजीएस का मतलब क्या होता है, इसी में मटेरियल भी लगा होगा है ना, कॉस्ट ऑफ इसमें मटेरियल भी होगा, लेबर। पर भाई साहब ये नहीं बताया कि 1,53,000 में कितना मटेरियल, कितना लेबर, कितना एक्सपेंस, वो नीचे दिया हुआ। हाँ मतलब बोले देखो भैया ये 1,53,000 ये ऐसे आया ऐसे, ठीक, वो बताया। इसमें मटेरियल कितने का यूज हुआ, 84, और वेजेस 62,500 और डेप्रिसिएशन 23,500, टोटल कितना 1,70,000। इसमें से माइनस किया 10%, 17,000। 10% क्या चीज़ है, फिनिश गुड्स, फिनिश गुड्स। तो क्या बचा ये सीओजीएस, और सीओजीएस कहाँ पहुंचा दिया, ऊपर, ठीक। बोले इस हिसाब से हमारा ग्रॉस प्रॉफिट कितने का था, 56,000। अब एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस को उसने इसका हिस्सा नहीं माना है, तो ठीक है हम भी नहीं मानेंगे, मतलब ये प्रोडक्शन से रिलेटेड नहीं है। तो बोले एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस कितना लिया, 14,000, और सेलिंग एक्सपेंसेस कितना लिया, 13,000। इन दोनों को जोड़ो तो कितना आ गया, 27,000। इसमें से ये माइनस किया तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स आया 30,000, और मसाला लगाने के लिए टैक्स भी दे दिया 10,000। बोले अब देख लेना आप प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कितना आ गया, 20,000। आगे बढ़ते, बोले आप जो कॉस्ट शीट बना रहे थे ना, प्लीज मत बनाओ, हम बनाकर बता रहे हैं, उसने बना है। आगे जो फिगर दिया है वो दिया है ओनली टू फिनिश गुड्स, मतलब डब्ल्यू आई पी है कि नहीं, बोले है, वो हम अलग से बता रहे हैं, not to W I P, ठीक है। Goods equal to 15% of years production, जितना ईयर्स का प्रोडक्शन होता है उसका 15% जो है वो क्या है, डब्ल्यू आई पी। तो डब्ल्यू आई पी में मटेरियल और लेबर कितना लगता है बोल रहा है, बोले मटेरियल लगेगा पूरा और 40% क्या लगेगा, अदर एक्सपेंसेस, ठीक है। और मटेरियल आपको कितने मंथ के लिए रखना है, 2 months. All expenses will be paid 1 month in एडवांस याद रखना, इसमें गड़बड़ हो जाएगा। Advance. Supplier of material will extend one and half month credit. किसकी बात हो रही है? क्रेडिटर्स। सेल्स कैसे, कैश की क्रेडिट, बोले बीस परसेंट क्या होगा कैश और बचा हुआ क्रेडिट। सत्तर percent of income tax will be paid in advance. और कैसे? क्वार्टरली। अब लगाओ दिमाग। आ, एक चीज मुझे अच्छे से आता, कैश। कैश कितना रखना है? आठ हजार। तो कम से कम एक तो लिख पाओगे आप कैश। और बोले जो निकालोगे दस परसेंट ऐड कर देना, जो वर्किंग कैपिटल निकलेगा ना उसमें दस परसेंट ऐड कर देना। याद करो ब्रेक, हाँ छुट्टियों से पहले मार्जिन ऑफ सेफ्टी होता था, ठीक वही बात। आपको वर्किंग कैपिटल कैलकुलेट करना है। अब सवाल है कि कैश कॉस्ट से करना है कि टोटल से? आईसीएआई ने कैश कॉस्ट से किया, अब टोटल से भी करना है तो कर सकते हो, कैश कॉस्ट से करें बहुत हिम्मत दिखानी पड़ेगी। तैयार है सर, करना तो है ही। हाँ वो बता रहा है। खैर डिजाइन तो बनाते, फिर सोचेंगे क्या करना है। कुछ आए ना आए कॉलम तो बना ही सकते हैं, तो चलो पहले वही बनाते हैं। हाँ फॉर्मेट क्या एग्जाम में लगना चाहिए कि लिख रहा है कोई? आप लिख रहे हो, खाली बैठोगे ना तो इंसल्ट अलग होगी। क्या क्या लिख सकते हो? आगे बढ़ो, थोड़ा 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 आगे बढ़ो। क्या लिख सकते हैं? वर्किंग कैपिटल। और क्या लिख सकते हैं? कैश कॉस्ट, करंट एसेट्स, और करंट एसेट्स में सबसे पहले स्टॉक। वर्किंग जब लगेगी तब देखा जाए, उससे पहले कंज्यूम्ड का, तो रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड दिया हुआ है क्या?
ये तो एटी
एटी फोर।
डब्ल्यू आई पी में भी तो कंज्यूम हो रहा होगा, उधर जगह नहीं है, थोड़ा यहाँ से लिखूंगा। Eighty four thousand, eighty four thousand ये किसमें लिखा लगा है? जो फिनिश गुड्स में नहीं, जो कंप्लीट हो चुका है, ठीक, वो नहीं, अंतर है ना भाई। Plus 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 W I P में भी तो डब्ल्यू आई पी है कितना बोल रहा, पंद्रह परसेंट, तो एटी फोर थाउजेंड का पंद्रह परसेंट इंटू हंड्रेड परसेंट करूं कि नहीं करूं, क्योंकि मटेरियल में हंड्रेड परसेंट लगा है बोल रहा मटेरियल। हाँ बस मैं पूछ रहा था ऐसे। एटी पंद्रह परसेंट क्या है, अभी भी मैं दिखा दूं कि पंद्रह परसेंट क्या है, सर बोला है गुड्स जो है वो पंद्रह परसेंट डब्ल्यू आई पी है, तो जितना मटेरियल में लगा लगा कंप्लीटेड यूनिट्स में, उसके अलावा डब्ल्यू आई पी में भी लगा है पंद्रह परसेंट, ठीक है। याद करो पिछला क्वेश्चन में भी हमने ऐसे ऐड किया था, इधर एक लाख चार हजार लिखा और इधर लिखा था चार हजार इंटू ऐसा कुछ लिखा था। मैं अलग अलग कर रहा था तो किसी ने मुझे टोका था, सर एक साथ लिखो ना यार, <laughs> इंटू टू बाय ट्वेल्व, सोलह हजार एक। बस इन्हीं क्वेश्चन से वर्किंग कैपिटल मुश्किल है यार, बाकी कुछ नहीं है। हाँ और स्टार्टिंग के ही आती है, ये बहुत कम आती, चांसेस कम होते हैं इनके। हाँ यही है ना यार, पर यह है तो हमारी स्टडी मैट में, और डब्ल्यू आई पी नील हो जाए तो मजा आ जाएगा, पर ऐसा होगा नहीं अभी। हम बारह हजार छः सौ पक्का लिख लो। हम्म, तो वही मैं करने की कोशिश कर रहा हूँ। एटी फोर थाउजेंड इंटू पंद्रह परसेंट, तो डब्ल्यू आई पी में और भी तो कुछ आता है ना, सिर्फ मटेरियल नहीं आता। हाँ इतना सही है जी, इतना सही है। Sixty two into forty percent, नहीं इंटू पंद्रह परसेंट, इसका फोर्टी परसेंट, थ्री सेवन आपके पास है ना, सिक्सटीन थ्री फिफ्टी, ठीक है। अब बोलो किस किस को ये बात समझ में नहीं आई, आ गई। हाँ।
नहीं, डब्ल्यू आई पी का पीरियड नहीं दिया उसने, दिया है क्या? डब्ल्यू आई पी के लिए उसने साफ साफ बोल दिया कि भाई पंद्रह परसेंट हमारे पास डब्ल्यू आई पी रहेगा। जैसे पिछले क्वेश्चन में चार हज़ार यूनिट्स दिया था ना, ऐसे उन्होंने बोला कि पंद्रह परसेंट रहेगा, उसमें मटेरियल हंड्रेड परसेंट रहेगा और बाकी फोर्टी परसेंट रहेगा। डब्ल्यू आई पी का निकाल कर दे दिया। एफ जी सत्रह हजार निकाल। हाँ वो बोलता क्यों आप टाइम पास कर रहे हो, बच-, छोटे छोटे बच्चे नहीं बनेगा, मैं खुद बता देता हूँ। उसने बता दिया फिनिश गुड सत्रह हजार। अच्छा आपने सत्रह हजार निकाला, ग्रेट, बाकी सत्रह हजार दिया।
निकाले तब
<laughs> बट सत्रह हजार मत लिखना, मैं ये बोलना चाह रहा था। <laughs> ये बोलना चाह रहा था क्योंकि ना यार हम कर रहे हैं कैश कॉस्ट से और इसमें डेप्रिसिएशन है।
उसमें डेप्रिसिएशन लेके बना।
सत्रह हजार सही है पर इसमें तो डेप्रिसिएशन है यार। फिनिश गुड्स कितना रखना है आपको? टेन परसेंट। अगर मैं वन लाख सेवेंटी थाउजेंड का टेन परसेंट कर रहा हूँ तो सत्रह हजार, पर एक लाख सत्तर हजार में तो डेप्रिसिएशन है ना भाई। एक लाख सत्तर हजार माइनस तेईस पचास। अच्छा आप लोग कैसे कर रहे हैं, आप लोग कर कैसे रहे हो पहले अपना बताओ।
एक लाख
अच्छा स-, हाँ तो ठीक है, तो फिर मैं यहाँ सत्रह हजार कर लेता हूँ, बात एक ही। आप ल-, आप लोग सीधा इन दोनों को ऐड कर रहे हो इंटू टेन परसेंट, सही है। मैंने क्या किया, सत्रह हजार ये ले लिया और मैंने कहा इसमें तो तेईस पचास है जुड़ा है तो उसको हटा दिया, एक ही बात है। कितना आ गया? अच्छा आगे बढ़ो, कहाँ तक पहुंच गया? स्टॉक। चलो भाई कैश कॉस्ट अप्रोच चल रहा है, डेटर से निकाल कर बताओ तो मेरी तरफ से पार्टी पक्का।
क्यों माइनस किया? क्योंकि यार देखो, अगर इसमें से मैं दस परसेंट ले रहा हूँ तो इसमें तेईस हजार पाँच सौ का दस परसेंट इसमें जुड़ा होगा, तो क्यों ना इसी में से मैं डेप्रिसिएशन, इतना पोर्शन है डेप्रिसिएशन का, तो वही माइनस कर देता हूँ। हम कैश कॉस्ट से कर रहे हैं, हमको इसमें डेप्रिसिएशन नहीं चाहिए। दो तरीके हैं, या तो इसमें से ये माइनस कर दूं और इंटू टेन परसेंट कर लूँ, या तो इसमें डेप्रिसिएशन का दस परसेंट ही जुड़ा होगा ना, क्योंकि दस परसेंट, इसलिए मैंने तेईस सौ पचास, तेईस पचास माइनस। क्या चीज़ आ रहा है फाइनल? हाँ, डेटर्स का अमाउंट चाहिए। डेटर्स का अमाउंट जो बताएगा उसको पार्टी है। टाइम लगा लो, थोड़ा सा दिमाग चलाओ। अगर टोटल अप्रोच से कोई बोलेगा तो मैं बता सकता हूँ। हाँ तो <laughs> कैश कॉस्ट से बताओ। सवाल बस इतना है कि जो प्रोडक्ट हम बेच रहे हैं उसमें कितना पैसा लगा है एक्चुअल में, कैश वाला पार्ट। बोलो 84 लगा है, सिक्सटी टू फाइव हंड्रेड लगा है, तेईस पाँच सौ नहीं लगा है, ठीक है। तो बोलो कितना है, इन दोनों को जोड़ो, 84, एक लाख छियालीस हजार पाँच सौ, पर ये थोड़ी नहीं बेच रहे हो, इसका तो दस परसेंट बच गया, तो इसका कितना परसेंट बेच रहे हो, नब्बे percent, one three one eight five zero, और उसमें ये भी लगा है, ये भी लगा है, तो बोलो टोटल मिलाकर कितना लगा है, वन फाइव ऐसा है, तो one five eight eight five zero into इसका एटी परसेंट क्या हो रहा है क्रेडिट बेसिस पर, और पीरियड कितना है टू बाय ट्वेल्व, ठीक है। दूसरा मैंने बताया था, सुन लो सुन लो सुन लो सुन लो यार, सेल्स में से दो चीजें हटा दो, क्या क्या बोला था, प्रॉफिट और डेप्रिसिएशन, तो भी आंसर आ जाएगा। हटाओ दो लाख दस हजार में से पहले डेप्रिसिएशन हटाओ,
सर ऐसी निकाली
क्या बात कर, दो लाख दस हजार में से डेप्रिसिएशन हटाओ, कितना, तेईस पाँच सौ नहीं
one eight six five hundred.
भाई, दो लाख, देखो ते-, तेईस हजार पाँच सौ का नब्बे percent, one double one five दीजिए, तो इसमें से हटेगा तो यार इस ये हटेगा ना, आप खुद सोचो थोड़ा सा, अब अभी अभी सुनो, ये तेईस पाँच सौ जो डेप्रिसिएशन लगा है वो पूरे माल पे लगा है, उसमें से दस परसेंट तो बच गया। ये जो है ये तो नब्बे परसेंट है ना भाई, नब्बे परसेंट का ही तो माल बेच रहे हो, तो डेप्रिसिएशन में भी तो इसमें नब्बे, नाइन्टी परसेंट हिस्सा हटाना पड़ेगा इसमें से। हाँ तेईस पाँच सौ का नाइन्टी परसेंट वो हटा दो और तीस हजार हटा दीजिए। हम्म।
मैं कब से
नहीं नहीं ये वाला प्रॉफिट हटेगा ना तीस हजार, यही तो आएगा। फिर अस्सी परसेंट जो कर, ये तो सीधा जाओ तो बैक कैलकुलेशन से जाओ। हाँ कि प्रोविजन
इसलिए मैं प्रोविजन
प्लीज लिख लो कहीं one five double eight five zero कहाँ से आया, कौन से वाले अप्रोच से लिख रहे हो, दोनों से लिख लो भैया, काम आ जाएगा। तो वर्किंग नोट नंबर वन चलेगा। पहला वाला क्या बताया था आपने, कैसे आएगा debtors? Eighty four thousand plus sixty two five hundred, इसका नाइन्टी परसेंट प्लस चौदह हज़ार प्लस तेरह हज़ार, ठीक, टोटल कितना आया? One five eight eight five zero. उसके बाद तो कर ही लोगे। दूसरा क्या बताया था आपने? दो लाख दस हज़ार की सेल्स, इसमें डेप्रिसिएशन है
nine
two three five double zero, इसका नब्बे प्रतिशत
इसका नाइन माइनस
माइनस थर्टी थाउजेंड। तो दो चीज़ें हटा देते, एक क्या हटा देते डेप्रिसिएशन और एक क्या हटा देते प्रॉफिट, तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स। तो भी आंसर कितना जाएगा? One five double eight five zero. Hmm, answer कितना आ रहा है
वन वन
डेटर्स के बाद? कैश, कैश कितना है? इसके बाद प्रीपेड एक्सपेंस सोच समझ के बताना, याद रखना, बहुत सावधानी से काम करना। प्रीपेड एक्सपेंस, ऑल एक्सपेंसेस बोला है, चलो एक्सपेंसेस बोलो। ये सिक्सटी टू फाइव हंड्रेड, ठीक, fourteen thousand, thirteen thousand plus sixty two five hundred into पंद्रह परसेंट इंटू फोर्टी परसेंट। सर ये खतरा है हमारे लिए, हाँ, क्योंकि यार डब्ल्यू आई पी, ये जो खर्चे हैं, ये जो भी खर्चे, इसमें डब्ल्यू आई पी अलग से, इसमें डब्ल्यू आई पी नहीं है, तो डब्ल्यू आई पी में भी तो एक्सपेंसेस हो रहे हैं। इंटू पीरियड कितना है, वन बाई ट्वेल्व, नहीं ना यार, यहाँ एक बार इसने अलग अलग किया है कैलकुलेटर। Five five two one, one one six seven, one zero eight three. हाँ, मतलब मेरे इसने अलग किया ना तीनों। कितना आया? ट्रिपल सेवन। क्या समझ में नहीं आएगा इसमें आपको? ये वाला बस इसको ध्यान रखना। और कुछ है एडवांस टैक्स? फिफ्थ आ जाएगा एडवांस टैक्स। एडवांस टैक्स में तो आप एक्सपर्ट हो। एडवांस टैक्स लिखो, एडवांस टैक्स। सर ये भी चैलेंज वाला बात है क्या? हम्म, मजा तो उसी में। सत्रह सौ पचास आएगा, टोटल टैक्स है दस हजार, दस हजार का सत्तर परसेंट एडवांस क्वार्टरली बेसिस पे, तो इसलिए वन बाई फोर कितना, सत्रह सौ पचास। और कुछ है नहीं है, टोटल मान लो इसको। एट फाइव एट जीरो वन सही आंसर।
ठीक है, अब क्या जाएगा? करंट लायबिलिटी। अब तो बहुत हो चुका, अब तो क्रेडिटर में आपसे गलती हो ही नहीं सकती, मुझे पूरा विश्वास। करंट लायबिलिटी क्रेडिटर्स, और खास बात है कि यार मैंने कहा कि एडवांस टैक्स निकाल कर बताओ, बच्चों ने बता दिया। मैंने कहा कि डेटर्स निकाल कर बताओ, तो भी आपने बता दिया था, तो आपसे उम्मीद ज़्यादा हो गई। अब क्रेडिटर्स निकाल कर बताओ। सही
किए।
वन फोर जीरो एट एट या एट सेवन, ठीक चलेगा चलेगा।
पॉइंट फाइव
क्रेडिटर्स आंसर है वन फोर जीरो एट एट या एट सेवन, निकला कैसे वो आप डिसाइड कर लो। मटेरियल एटी फोर थाउजेंड, ये क्या चीज है? कंज्यूम्ड, किसमें? कंप्लीटेड यूनिट
कंप्लीटेड।
प्लस एटी फोर थाउजेंड का फिफ्टीन परसेंट प्लस वन सिक्स वन डबल जीरो का समझ में इंटू डिवाइडेड वन फोर जीरो एट एट। और दूसरा और एक चीज डालना है, प्रोविजन फॉर टैक्स। कितना बचा है? तीन हजार। दस हजार में से सात हजार चला गया तो बचा तीन हजार, बस जोड़ देना। One seven zero eight eight working capital आ गया सिक्स एट सेवन, मार्जिन भी ऐड कर दीजिए six eight seven one, ten percent contingency seven five five eight four. क्या क्वेश्चन था भाई, मजा आ गया।
आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन, ये सिंपल क्वेश्चन है, बड़े मुश्किल से दस मिनट में खत्म हो। Last question, question number nineteen. हाँ, न्यू कंपनी वाले में बस एक बात याद रखना है कि मटेरियल उठा के <laughs> और सबसे अच्छा क्वेश्चन में क्या दिख रहा है मालूम है? चलो एक बहुत बड़ा टेंशन खत्म हो गया आपका। अच्छा कैश में मिल गया तो फिर तो बचा क्या, क्वेश्चन ही खत्म हो गया यार। एक बार देखते हैं। और कौन सी अप्रोच से बोल रहा है? कैश कॉस्ट नहीं भी बोलता तो हम कैश कॉस्ट से ही करते। सेल्स दे रखा है छत्तीस lakh, material, wages, cash manufacturing expenses, administration expenses, sales promotion expenses, ठीक। कंपनी जो है वो कितने परसेंट प्रॉफिट में माल बेचती है? Twenty five percent. Cash cost में काम आएगा निकालने के लिए। डेप्रिसिएशन जो है वो पार्ट है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन का। वन मंथ स्टॉक रखना, रॉ मटेरियल फिनिश गुड्स, ठीक है, कैश बैलेंस रखना, one lakh twenty percent safety margin add कर देंगे। चलो बनाए टेबल, खत्म करें कहानी। चार आइटम बताना, क्वेश्चन ही खत्म हो जाएगा। हाँ एक तो पता हो गया, और डब्ल्यू आई पी नहीं है ये भी पता हो गया। Cash cost, current assets, stock, और स्टॉक किसका? Raw material. Raw material consumed साफ साफ लिखा हुआ है नौ लाख, बस नौ लाख। क्यों नौ lakh raw material consumed, one by twelve कितना आ गया? एक लाख पचास। लेकिन मान लो सर हम नींद में हैं तो, तो फिर हम टू बाई ट्वेल्व कर सकते हैं अगर हम नींद में हैं तो।
तो एक पचास कोई बताया था क्या? कितना आया? अच्छा टू बाई ट्वेल्व कर दिया क्या? सेवेंटी फाइव थाउजेंड मैं तो आपकी बात ही नहीं कर रहा था। टू मंथ ये तो सप्लायर वाली क्रेडिटर्स वाली बात है। इधर लिखा है ना यार वन मंथ। बताओ किसी और को बोला जा रहा था कोई और कर दिया। सर आपको अनुभव है? हाँ मैं जानता हूँ पिछली बैच में भी टू बाई ट्वेल्व करके निपटा दिया था क्वेश्चन को। ठीक है यहाँ तक। एंड गॉड्स अभी क्या है? डब्ल्यू आई पी नील गॉड ये भी हो गए। तीसरा क्या बचा? फिनिश गुड्स। एफ जी का वैल्यूएशन कैसे करोगे? एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंसेस को कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन का हिस्सा मानते हैं। तो भैया मटेरियल लगा नौ लाख का, सर यहीं कर ले के यहीं कर लेते हैं। नौ लाख का मटेरियल, मैं कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन पे पहुँचने की कोशिश कर रहा हूँ। और वेजेस भी लग गए सात लाख बीस हजार का, एग्री। और इसके अलावा कैश मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंसेस भी लगा कितने का? नौ लाख साठ हजार का। और क्या एडमिनिस्ट्रेशन को मैं क्या मान रहा हूँ? कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन का हिस्सा दो लाख चालीस हजार। हाँ, और इंटू कितना पीरियड करोगे? वन बाय ट्वेल्व।
ये कैश
वो जब वन मंथ एरियर वो तो आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस निकालने के काम आएगा। उसके पास नीचे जगह नहीं थी तो बोलते यहीं यहीं चिपका देता हूँ, प्रॉब्लम बस इतनी सी। वो अलग से बताता ना तो हमको समझ में आता है ना। दो लाख दो लाख पैंतीस, क्योंकि ना प्यार से नीचे लिखे ना, इसके चक्कर में वो टू बाई ट्वेल्व हुआ, इसके चक्कर में ऐसा लग रहा है यार हाँ वन मंथ लगेगा तो कुछ ना कुछ तो होगा, कुछ नहीं है। वो इधर ना नीचे लिखने की जगह यहाँ लिख दिया बस। आप भी तो ऐसे ही करते हो ना, आप भी कहीं ना कहीं <laughs> एडजस्ट करके लिखते जाते हो। चले आगे। यस हाँ, अभी क्या आ जाएगा इसके बाद? डेटर्स कौन सी अप्रोच से कर रहे हो? कैश कॉस्ट। डेटर्स का हिसाब किताब हो जाए क्या सर? कुछ नहीं, जो आया था एक बीस और जोड़ देंगे, खत्म कहानी।
जो आया था उसमें एक लाख बीस हजार और जोड़ देंगे, काम खत्म हो जाएगा। डेटर्स ये टोटल कितना आया था हमारा? नौ लाख प्लस सात बीस प्लस नौ साठ प्लस दो चालीस प्लस एक बीस, टोटल टोटल
अट्ठाईस अस्सी मतलब मैं ऐसे नहीं निकाली प्रॉफिट नहीं लेता ना।
उनतीस लाख, ट्वेंटी नाइन लाख इंटू और पूरा क्रेडिट सेल्स है कि कैश सेल्स, इंटू टू बाई ट्वेल्व, चार लाख नब्बे। हाँ जी, अब बोलो कि क्या कहना चाह रहे हो। अब मैं थोड़ा सा
कैश सिक्सटी
ठीक, मुझे बताओ मटेरियल कितना कंज्यूम है? रॉ मटेरियल नौ लाख, वेजेस कितना है? सात बीस, ठीक है। कैश मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंसेस कितना? नौ लाख साठ हजार, लाख साठ हजार। जीपी, जीपी कितना परसेंट है? उसका अस्सी परसेंट करो, सेल्स का अस्सी परसेंट करो, कितना?
अच्छा सेल्स नाइन लाख
नाइन लाख नहीं, सेल्स, सेल्स कितना है?
थर्टी सिक्स लाख
अट्ठाईस लाख।
अट्ठाईस लाख। ये क्या आ गया आपका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन? एक बात बताओ, इनको जोड़ो, अट्ठाईस लाख अस्सी हजार हो रहा है कि नहीं हो रहा है? नौ लाख प्लस सात लाख बीस हजार प्लस नौ लाख साठ हजार,
पच्चीस लाख।
मतलब यार इसमें कुछ और भी बाकी है। और क्या बाकी है?
सेलिंग
डेप्रिसिएशन। चेक करो, शब्द लिखा है डेप्रिसिएशन जो है वो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन का हिस्सा है, माइनस अट्ठाईस लाख अस्सी हजार, तो डेप्रिसिएशन कितना है? तीन लाख। अब तीन लाख भी माइनस करो उसमें से,
आ ही जाएगा।
चलिए ले देकर तो वही बात है डायरेक्ट। <laughs> हाँ उनको मैं अलग से, अलग से बता रहा हूँ। ट्वेंटी वन कट कर दो, नहीं अब दिख गया तो कट करवा दिया ना यार, दिख गया तो कट करवा दिया ट्वेंटी वन। अभी हम डेटर्स तक पहुँचे।
ये उनतीस लाख चालीस हजार सही है ना भाई? भाई कुछ नहीं करना है इसमें, जो जो पैसा लगा है ना उसको ऐड कर देना। अट्ठाईस लाख अस्सी हजार, उसमें एडमिनिस्ट्रेटिव भी जोड़ दीजिए। देखो छत्तीस लाख है, इसमें प्रॉफिट कितना है? ये अट्ठाईस अस्सी आया था, इसमें से आपने क्या जोड़ा? एडमिनिस्ट्रेशन कितना है, एडमिनिस्ट्रेटिव कितना है?
चालीस।
दो लाख चालीस हजार। और सेलिंग एक्सपेंसेस भी है क्या? बोलो कितना? एक लाख बीस हजार। अब बताओ कितना आया? मतलब बत्तीस लाख, बत्तीस लाख चालीस हजार। और सेल्स कितने का है? छत्तीस लाख। तो बोलो अब प्रॉफिट कितना आया? तीन साठ। हाँ चलो अब स्टार्ट करें। मैंने कहा इसमें से दो चीज हटा देना, क्या क्या? प्रॉफिट और डेप्रिसिएशन। उठाओ छत्तीस लाख माइनस तीन लाख साठ हजार माइनस तीन लाख, वही तो यार, पर इसके लिए बनाना पड़ेगा है ना। पच्चीस परसेंट आप सीधा नहीं हटा सकते, वो जीपी है।
मैं सीधा अपन डायरेक्ट
हमने कहा भैया ये प्रोडक्ट बेच रहा है तो बेचने में लगेगा क्या क्या, बस वो कॉस्ट देख लेंगे, बस बात खत्म। ठीक है, कहाँ थे? ये हो गया ना, स्टॉक हो गया हमारा, डेटर्स हो गया, ठीक है। कोई प्रीपेड है क्या? सेल्स प्रमोशन है ना, चलो sales prepaid sales promotion expense. Cash है क्या? लिख लो भाई, नहीं तो वो भूल गए ना, दिक्कत हो जाएगी। कैश कितना है?
एक लाख।
एक लाख। प्रीपेड सेल्स प्रमोशन कितना है? एक लाख बीस हजार। एक लाख बीस हजार इंटू वन बाय फोर, टोटल आ गया नौ लाख तीस हजार।
अब क्या आ जाएगा हमारा करंट लायबिलिटी, उसमें क्या जाएगा? क्रेडिटर्स, क्रेडिटर्स मतलब मटेरियल कंज्यूम कितने का हो रहा है? नौ लाख, नौ लाख इंटू नौ लाख में प्लस क्या होगा? अब नहीं होगा क्योंकि न्यूली नहीं लिखा है, तो नौ लाख into two by twelve, one lakh fifty thousand. और कुछ है क्या? ओहो, ये तो इधर चिपकाया है, है ना। वेजेस का वन मंथ ले लेना भाई, और मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंसेस का भी वन मंथ ले लेना, और एडमिनिस्ट्रेशन एक्स, ओहो सबका वन मंथ है तो सबको जोड़ के वन मंथ ले लेते ना यार, है ना। तो आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस में सात लाख बीस हज़ार प्लस नौ लाख साठ हज़ार प्लस दो लाख चालीस हज़ार इंटू वन बाई ट्वेल्व,
एक लाख
सबका मिलाकर तो कितना आ गया? Three lakh ten thousand, six lakh twenty thousand, final answer. और उसमें मार्जिन ट्वेंटी परसेंट इसमें और ऐड कर देना, तो सेवन फोर फोर। दस नंबर के क्वेश्चन आते हैं, पर कैपिटल बजटिंग जैसा नहीं है कि पहले पढ़ो, सोचो, समझो, फिर काम करो, फिर ये बहुत सारा सी एफ ए टी निकालो। टेस्ट पेपर आज चेक करूंगा। <laughs> ये, ये क्लर्क वाला काम है, वहाँ यहाँ डिसीजन कुछ है ही नहीं है, सीधी सी बात है। यहाँ तो हम क्या कर रहे हैं, जो कैल दिया है वो कैलकुलेशन किया जा रहा है, that's it. पर कैपिटल बजट, हाँ नहीं मैं देखूंगा ना कि कैसा लिखा है आपका, मैं देखना चाहता हूँ।
थोड़ी की
पक्का कल मिल जाएगा हंड्रेड परसेंट। <laughs> नहीं मैं क्वेश्चन नहीं करवा रहा हूँ, मैं बस होमवर्क का देख रहा हूँ कि आपसे कुछ क्या ये क्वेश्चन देखा देखा है, कुछ है नहीं है, वही क्वेश्चन है।
हाँ मैं बोलूँगा ना अभी। सवाल ये है, इस क्वेश्चन में कोई मुझे, कोई मुझे फिनिश गुड्स का स्टॉक निकाल के बता सकता है? इस क्वेश्चन में कोई फिनिश गुड्स का स्टॉक, पिछले बार क्वेश्चन में गलती कहाँ हो रही थी, डेटर्स में हो रही थी कि फिनिश गुड्स में हो रही थी? आपने किसी और अप्रोच से किया था, इन्होंने डेटर्स, डेटर्स का निकाल कर बता सकते हो। हाँ, कौन से वाले रूट से जा रहे हो, सीधा प्लस वाले कि फिर डेप्रिसिएशन और प्रॉफिट माइनस वाले? प्लस वाले, प्लस वाले से डेटर्स निकाल कर बता दो। तो जोड़नी तो है यार, मुझे नहीं लगता कि आपसे निकलेगा। पहला बाईस लाख पचास हजार प्लस अठारह लाख प्लस छः लाख, सेल्स प्रमोशन भी लेना पड़ेगा ना यार उसमें, बारह लाख जो भी जोड़ोगे का। देखो बाईस लाख पचास हजार ठीक है, और ये अठारह लाख ये भी ठीक है, दो लाख पर मंथ है ना यार, ऐसा लिखा। देखो मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंसेस ऐसा नहीं लिखा है, लिखा manufacturing expenses outstanding at the end, तो ये लास्ट का दे दिया, बोले साल भर का नहीं दे रहे, साल भर का आप निकाल लेना। और सर पिछला क्वेश्चन, पिछला क्वेश्चन देख लेना, उसमें लिखा है सिर्फ मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंसेस और ब्रैकेट इधर ही से चालू हो गया है ना, इसमें ब्रैकेट यहाँ से नहीं यहाँ से चालू हो रहा है। तो सर इसका मतलब ये गलत तो खेल खत्म, जीरो नंबर जीरो मिल, मिलेगा। आप समझ रहे हो ना कि गलती कहाँ हो रही है? गलती ये लगता है कि यार ये देखा है और फिर एग्जाम में आ गया, तो आप भगवान से धन्यवाद बोलेंगे, भगवान ऐसा क्वेश्चन दिया, बना कर आओगे और खेल खत्म हो चुका होगा। ठीक, हाँ बाकी आप कर लोगे। तो ये इंपॉर्टेंट है, देख लेना, होमवर्क है।
ये देखो ये वाला कट कर दो, 39। मुझे पता नहीं मेरा दिल 1200 ही क्यों कर रहा है, पता नहीं अब 12,000 करके आपने चेक भी कर लिया है आईसीएआई का, <laughs> पता नहीं, देख लेना भाई, मतलब बनाए जा रहे हो, आ नहीं रहा। इसको कट कर देना 39। ये बताओ ये 12 लाख एक महीने का है कि 12 महीने का? 41। ये मतलब मैंने पूरे एक साल का है ना। वाह, 41 भी होमवर्क। ये बताओ पूरे साल का, मतलब ऐसा तो नहीं लगा बड़ा फिगर है तो पूरे साल का, छोटा है तो एक ऐसा मत करना है ना होमवर्क। हाँ 43 होम, बस खत्म, इतना ही है आज की क्लास का। अब जो मुश्किल काम था वो हो चुका है, वर्किंग कैपिटल।